हेलो फ्रेंड्स, मैं रंजीत gs aajtak में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आप लोग की डिमांड पर आज मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं bpsc के अंतर्गत टॉप प्रशासनिक पद कौन-कौन से हैं। तो काफ़ी दिनों से आप कमेंट करके डिमांड कर रहे थे कि सर bpsc के टॉप प्रशासनिक पदों का जॉब प्रोफाइल बताइए, तो आज मैं इसे पूरे विस्तार से आप लोग के समक्ष रखने वाला हूं। तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए जानते हैं bpsc के अंतर्गत टॉप प्रशासनिक पद कौन-कौन से हैं और इसके जॉब प्रोफाइल क्या है। सबसे पहले हम लोग जानने का प्रयास करते हैं कि bpsc के अंतर्गत कौन-कौन से पोस्ट पर वैकेंसी आती है। bpsc कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जाम के द्वारा किन-किन पदों पर बहाली लेती है, ठीक है। तो उसमें सबसे पहला जो पद आता है वो है उप समाहर्ता का पद, मतलब जिसको हम लोग सब डिविजनल मजिस्ट्रेट या फिर आप SDM के नाम से जानते हैं, और ये सबसे अच्छा और प्रीमियम पद माना जाता है। इसके बाद है ईख पदाधिकारी, मतलब शुगर केन ऑफिसर, ठीक है। इसके बाद है कराधीक्षक, जेल सुपरिटेंडेंट का पद भी काफी अच्छा होता है। इसके बाद है जिला अल्पसंख्यक कल्याण पदाधिकारी, मतलब डिस्ट्रिक्ट माइनॉरिटी वेलफेयर ऑफिसर, जिसका आप लोग देख सकते हैं कि ये माइनॉरिटी के डेवलपमेंट से वर्क सारे करते हैं। और जितने भी पद हैं bpsc के द्वारा जो भरे जाते हैं उन सभी पदों का मैंने जॉब प्रोफाइल से संबंधित एक सेपरेट सेपरेट वीडियो बनाया है। अगर आप चाहते हैं किसी भी पद के बारे में, उसके जॉब प्रोफाइल के बारे में जानना, तो डेफिनेट रूप से आप हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। नेक्स्ट जो पद है वो है डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस, जिसको हम लोग डीएसपी के नाम से जानते हैं, उप पुलिस महानिरीक्षक, काफी अच्छा पद होता है। नेक्स्ट है सीटीओ, मतलब वाणिज्य कर पदाधिकारी, कमर्शियल टैक्स ऑफिसर, ये भी काफी अच्छा पद होता है, प्रीमियम पदों में से एक है। इसके बाद है ग्रामीण विकास पदाधिकारी आरडीओ, ठीक है, रूरल डेवलपमेंट ऑफिसर, ये भी अच्छा पद माना जाता है। इसके बाद है राजस्व पदाधिकारी, रेवेन्यू ऑफिसर, ठीक है। इसके बाद है नगर कार्यपालक पदाधिकारी, मतलब म्यूनिसिपल एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एमईओ, ये भी काफी अच्छा पद माना जाता है। नेक्स्ट है जिला शिक्षा पदाधिकारी डीईओ, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर, ये भी काफी अच्छा पद माना जाता है। उसके बाद है अवर जिला परिवहन पदाधिकारी, जो 66 bpsc से ही एक नया पद बनाया गया है, ठीक है, और इसकी बहाली अब डायरेक्ट रूप से bpsc के द्वारा हो रही है। Additional district transport officer ADTO काफी अच्छा पद है। इसके बाद है प्रखंड पंचायती राज पदाधिकारी बीपीआरओ, ब्लॉक पंचायती राज ऑफिसर होता है, ये काफी अच्छा पद माना जाता है। श्रम प्रवर्तन पदाधिकारी एलईओ, लेबर इन्फॉर्मेंस इन्फोर्समेंट ऑफिसर, इसकी भी बहाली bpsc के द्वारा ही होती है। प्रोबेशन पदाधिकारी, मतलब जेल के प्रशासन से जुड़ा हुआ है ये, ठीक है, प्रोविजन ऑफिसर, ये भी काफी अच्छा पद होता है जेल के प्रशासन से संबंधित। नेक्स्ट है जिला नियोजन पदाधिकारी, डिस्ट्रिक्ट इंप्लॉयमेंट ऑफिसर, ठीक है। नेक्स्ट है अवर निर्वाचन पदाधिकारी, सब इलेक्ट्रल ऑफिसर, ये भी काफी अच्छा पद माना जाता है। आपूर्ति निरीक्षक मतलब सप्लाई इंस्पेक्टर, इसके अलावा सब रजिस्ट्रार का भी पद होता है जो काफी अच्छा पद माना जाता है। सब, सब रजिस्ट्रार जो है वो काफी शांतिपूर्ण जॉब होता है उसका। अब हम लोग जान लेते हैं पोस्ट कौन कौन से एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट हैं।
ठीक है, टॉप फाइव में जो कौन कौन से एडमिनिस्ट्रेटिव पोस्ट हैं जिसके बारे में आज जॉब प्रोफाइल के बारे में मैं बताने वाला हूं। तो ये सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण है उप समाहर्ता, मतलब सब डिविजनल मजिस्ट्रेट का पद, ठीक है, जिसको हम लोग SDM के नाम से जानते हैं, एसडीओ भी कहा जाता है, सब डिविजनल ऑफिसर भी यही होते हैं और काफी अच्छा पद होता है, सबसे प्रीमियम पद है ये bpsc के अंतर्गत। मतलब यूं समझ लीजिए कि एक जिलाधिकारी जो डिस्ट्रिक्ट में वर्क करता है, सिमिलर वर्क इनका सब डिवीजन लेवल पर होता है। इनके जॉब प्रोफाइल को देखें तो इनकी पोस्टिंग जो है वो सब डिवीजन स्तर पर होती है। कहाँ पोस्टिंग होती है? इनकी पोस्टिंग सब डिवीजन स्तर पर होती है। साथ साथ इनका जो कंट्रोलिंग अथॉरिटी होता है वो कार्मिक प्रशासन विभाग होता है। मतलब कार्मिक प्रशासन विभाग जो है इनके ट्रांसफर पोस्टिंग से लेकर योगदान तक सारी प्रक्रियाएं कार्मिक प्रशासन के अंतर्गत ही होता है। अगर सैलरी की बात करें तो अच्छी खासी सैलरी मिलती है। लेवल नाइन की सैलरी है इनकी, मतलब सिक्स पे के अनुसार चौवन सौ ग्रेड पे है। और अगर बात करें सेवेंथ पे के अनुसार तो उनको तिरपन हजार एक सौ से लेकर के एक लाख सड़सठ हजार आठ सौ के बीच की सैलरी मिलती है। इसके साथ साथ इनको जितने भी अलाउंस होता है, डीए, टीए, मेडिकल अलाउंस और सारे अलाउंस मिलता है। और कुल मिलाकर इनकी सैलरी अगर देखा जाए तो बेसिक सैलरी के अलावा अगर इनके अलाउंस को जोड़ दिया जाए तो लगभग सत्तर हजार के आसपास में इनकी सैलरी हो जाती है। काफ़ी अच्छी खासी सैलरी होती है वर्तमान में। अब हम इनके वर्क के बारे में जान लेते हैं। तो वर्क जो है इनको वही सारे काम करने होते हैं जो एक जिलाधिकारी को जिला में काम करने होते हैं, ठीक है। सभी प्रकार के प्रशासनिक गतिविधियों का से जुड़ा हुआ कार्य जो होता है वो इन्हीं के माध्यम से होता है। जितने भी राज्य सरकार की योजनाएं होती हैं, केंद्र सरकार की योजनाएं होती है, जो सब डिविजनल लेवल पर उन्हें इंप्लीमेंट करना होता है, उसका उत्तरदायित्व तो भी एसडीओ के पास ही होता है, SDM के पास ही होता है। क्योंकि ये पब्लिक रिलेटेड, पब्लिक से जुड़ा हुआ वर्क है और तो काफी ये जिम्मेदारीपूर्ण वर्क होता है। इसके साथ साथ अपने वरीय पदाधिकारी के आदेश को लागू करना, अगर वरीय पदाधिकारी किसी तरह के कोई कार्य देते हैं या फिर कोई आदेश देते हैं, उसको लागू करना भी इन्हीं की जिम्मेदारी होता है। वरीय पदाधिकारी को किसी तरह के कोई भी रिपोर्ट की जरूरत हो, चाहे वो योजनाओं से संबंधित हो या प्रशासन से संबंधित हो, तो रिपोर्टिंग और इस इंस्पेक्टिंग का काम भी इन्हीं को करना होता है। तो ये काफ़ी जिम्मेदारीपूर्ण वर्क है इनकी। हालांकि मैं एसडीओ के जॉब प्रोफाइल के बारे में एक अलग से वीडियो बनाया हूं, साथ साथ एसडीओ के पावर के बारे में भी, SDM के पावर के बारे में भी अलग से वीडियो बनाया है, SDM के ट्रेनिंग के बारे में भी वीडियो बनाया है। अगर आप इन सभी वीडियो को देखना चाहते हैं तो डेफिनेट रूप से देखने के बाद आप SDM के सारे चीज़ को अच्छी तरह समझ पाएंगे, ठीक है। जहां तक प्रमोशन की बात है तो प्रमोशन के अच्छे खासे स्कोप है। SDM, एक SDM जो है वो जनरली डीएम तक पहुंच जाते हैं। डीएम मतलब SDM के बाद उनको एडीएम बनाया जाता है, डीडीसी बनाया जाता है, उसके बाद डीएम। तो ये काफ़ी अच्छे खासे प्रमोशन के स्कोप भी हैं। तो ये सबसे पहला पद था। दूसरा पद है जिसको हम लोग कहते हैं रूरल डेवलपमेंट ऑफिसर, ठीक है, ग्रामीण विकास पदाधिकारी, ठीक है।
ग्रामीण विकास पदाधिकारी पदाधिकारी को मुख्य रूप से आप लोग जो है वो बीडीओ के नाम से जानते होंगे, ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर। और इनकी बहाली अब ग्रामीण विकास पदाधिकारी के रूप में होती है, लेकिन तीन साल के ही अंतर्गत इनको बीडीओ के रूप में प्रमोट कर दिया जाता है, ठीक है। हालांकि ये बीडीओ के जैसे ही ये अपॉइंटमेंट इनका होता है तो बीडीओ के पद पर ही काम करते हैं। इनका जानते ही हैं चूंकि ब्लॉक डेवलपमेंट ऑफिसर हैं तो इनकी नियुक्ति ब्लॉक लेवल पर होगा और इनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी कहाँ होती है, ग्रामीण विकास विभाग होती है। हालांकि इनको लेवल एट की सैलरी मिलती है, ठीक है, लेवल एट की सैलरी मिलती है। इसके साथ साथ इनकी बेसिक सैलरी की बात करें या सैलरी पेमेंट की बात करें तो इनकी पेमेंट जो है वो सैंतालीस हज़ार छः सौ से लेकर के एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ के बीच पेमेंट है। इसके अलावा इनको बहुत सारे अलाउंस मिलता है, dearness allowance, travelling allowance, medical allowance के अलावा और सारे अलाउंस जो बिहार सरकार निर्धारित करती है। इसके बाद इनको फैसिलिटीज भी काफ़ी मिलती है। बस यूं समझ लीजिए कि एक SDM, ठीक है, एक, एक SDM जो भी प्रशासनिक गतिविधियों को, SDM जो है प्रशासनिक गतिविधियों को जो सब डिवीजन लेवल पर करती है, सिमिलर वर्क जो होता है इनको ब्लॉक लेवल पर करना होता है, ठीक है। तो ब्लॉक लेवल के जितने भी प्रशासनिक गतिविधियां होता है, मतलब प्रशासनिक पदाधिकारी ब्लॉक का यही होते हैं, सभी प्रशासनिक कार्य करते हैं जो ब्लॉक लेवल पर इनको करना है। साथ साथ सरकारी योजनाओं को जो ब्लॉक लेवल पर लागू होता है इन्हीं को करना होता है, अपने वरीय पदाधिकारी के आदेश को लागू करना, रिपोर्टिंग और इंस्पेक्टिंग का काम भी होता है। प्रमोशन की बात करें तो ये आरडीओ से बीडीओ बनते हैं, बीडीओ से SDM, एडीएम, डीडीसी, डीएम तक जा सकते हैं। हालांकि ये एडीएम तक डेफिनेट रूप से पहुंच जाते हैं। तो ये काफी अच्छा खासा प्रमोशन के स्कोप भी है इनके जॉब प्रोफाइल में। तो ये दूसरा सबसे महत्वपूर्ण प्रशासनिक पदाधिकारी होते हैं bpsc के अंतर्गत। अगर तीसरे प्रशासनिक पदाधिकारी की बात करें तो ये हैं म्युनिसिपल एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ठीक है, नगर पालिका से जुड़ा, नगर निगम के विकास से जुड़ा हुआ है, ठीक है। और इनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी जो होती है वो शहरी विकास विभाग होता है, मतलब इनके ट्रांसफर पोस्टिंग से लेकर के नियुक्ति तक कौन करता है, ये सब करता है शहरी विकास विभाग के अंतर्गत होता है, ठीक है। अगर सैलरी की बात करें तो इनको लेवल सेवन की सैलरी मिलती है, मतलब छठे पे कमीशन के अनुसार इनको छियालीस सौ ग्रेड पे की सैलरी मिलती है, ठीक है। और बेसिक की बात करें, इनका पेमेंट का बात करें तो पेमेंट जो है वो चार चौवालीस हजार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हजार चार सौ के बीच है। इसके अलावा इनको बहुत सारे अलाउंस मिलता है, जो सारे अलाउंस जो है वो एक पदाधिकारी को मिलता है, वो सभी अलाउंस जैसे dearness allowance, medical allowance, travelling allowance के अलावा इनको आवास की भी सुविधा मिलती है, गाड़ी की भी सुविधा मिलती है। तो ये काफी अच्छे प्रशासनिक कार्य इनको करने होते हैं, मतलब एक नगर पालिका के अंतर्गत, ठीक है। हालांकि इनकी प्राइमरी जो पोस्टिंग होती है वो नगर पंचायत में होती है। इसके बाद ये धीरे धीरे प्रमोट होकर मतलब आगे बढ़ते हैं। तो सारे प्रशासनिक गतिविधियों को ग्राम नगर पंचायत के स्तर पर ये लागू करते हैं, नगर पालिका के स्तर पर लागू करते हैं। वहीं सरकारी योजनाओं जो अगर नगर पालिका के विकास से जुड़ा हुआ है उनको करते हैं। वरीय पदाधिकारी के द्वारा अगर किसी तरह के कोई आदेश दिए जाते हैं उसको लागू करना, वरीय पदाधिकारी को समय समय पर रिपोर्टिंग और इनको निरीक्षण का काम भी करना होता है। अगर जहां तक बात करें इनके प्रमोशन का, तो प्रमोशन का भी अच्छा खासा स्कोप है। इनको एमईओ से लेकर के ये डायरेक्टर तक पहुंच जाते हैं, नगर निगम के डायरेक्टर तक ये हो जाते हैं, तो काफ़ी अच्छे खासे इनका प्रमोशन का स्कोप है। चौथा जो सबसे महत्वपूर्ण पद है प्रशासनिक अधिकारी का, वो रेवेन्यू ऑफिसर है। हालांकि ये इनका जो विधि व्यवस्था है वो कर से जुड़ा हुआ है, इनकी पोस्टिंग भी ब्लॉक लेवल पर होती है और कंट्रोलिंग अथॉरिटी जो होता है कर एवं राजस्व विभाग होता है। लेवल सेवन की इनको सैलरी मिलती है, जिसके बारे में मैंने अभी डिस्कस किया आपके पीछे, और सारे अलाउंस भी इनको वही मिलते हैं। ये क्या करते हैं, इनका जो मुख्य काम है वो ब्लॉक लेवल पर जितने भी बिहार सरकार के जमीन हो या फिर निजी जमीन हो, उन सभी के कागजातों का रख रखाव, उनके मतलब राजस्व से वसूली से संबंधित रख रखाव, उनके जमीन से संबंधित विवादों का वाद भी इनके यहाँ चलता है। तो ये सभी काम करते हैं। समय समय पर वरीय पदाधिकारी के द्वारा जो काम दिए जाते हैं, जो आदेश दिए जाते हैं, उनको निरीक्षण इनको लागू करना होता है। साथ साथ इनको क्या होता है कि कुछ मामले में ये एग्जीक्यूटिव ऑफिसर का भी काम करते हैं, ठीक है, और ये समय समय पर रिपोर्टिंग और निरीक्षण का भी काम करते हैं। तो इनका जो जॉब प्रोफाइल है वो काफ़ी चुनौतीपूर्ण है। हालांकि ये कोविड पेंडेमिक में इनका एक महत्वपूर्ण भूमिका रहा है प्रशासनिक गतिविधियों में, इनके प्रमोशन के भी अच्छे खासे स्कोप्स हैं, ठीक है। ये आरओ से मतलब रेवेन्यू ऑफिसर, ऐसे हम लोग ब्लॉक लेवल पर इनको सीओ कहते हैं, ठीक है, सर्किल ऑफिसर, ब्लॉक लेवल पर इनको सर्किल ऑफिसर के नाम से जाना जाता है, सीओ, लेकिन एक्चुअली ये रेवेन्यू ऑफिसर होते हैं। इसके बाद इनको डीसीएलआर या डीएम दोनों इक्विवेलेंट पोस्ट है। एडीएम या डायरेक्टर इनको आरडीडी का बना दिया जाता है, रूरल डेवलपमेंट डिपार्टमेंट का डायरेक्टर बना दिया जाता है। तो ये इनके प्रमोशन के भी काफ़ी अच्छे खासे स्कोप्स हैं, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण पद जो है वो पांचवें नंबर पे, हालांकि ये प्रशासनिक गतिविधियों से जुड़ा हुआ नहीं है, ये पुलिस गतिविधियों से जुड़ा हुआ है, लेकिन इनको प्रशासन में महत्वपूर्ण योगदान होता है। अगर प्रशासन में बात करें तो ये SDM लेवल का एक पद है, ठीक है, SDM लेवल का एक पद है और डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस जिसको हम लोग डीएसपी के नाम से जानते हैं, ठीक है, डीएसपी के नाम से जानते हैं। इनके भी जॉब प्रोफाइल के बारे में मैंने पूरे विस्तार से बताया है। अभी तक मैंने जितने भी पदों का डिस्कशन किया है उन सभी पदों के जॉब प्रोफाइल से संबंधित मैंने वीडियो बनाया है, आप उस वीडियो को देख करके काफ़ी लाभ उठा सकते हैं। साथ साथ डिप्यूटी सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस की ट्रेनिंग कैसे होती है, इनके क्या पावर है, इनसे संबंधित भी मैंने वीडियो बनाया है, उसको देखिए आप, काफ़ी लाभ मिलेगा और आप इनके सारे काम को और ट्रेनिंग को अच्छी तरह समझ पाएंगे। ठीक है, तो इनकी कंट्रोलिंग अथॉरिटी होता है वो होता है होम डिपार्टमेंट। साथ साथ इनको सैलरी SDM के इक्विवेलेंट मिलता है। अगर भत्ते की बात करें तो SDM को कुछ ज़्यादा भत्ते मिलते हैं, लेकिन इनकी सैलरी लगभग उन्हीं के इक्विवेलेंट होती है। इनका मुख्य रूप से काम जो होता है वो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करना सब डिवीजन लेवल पर, अपने वरीय पदाधिकारी के द्वारा दिए गए कार्य को करना, और इनको बहुत सारे केस में इनको निरीक्षण भी करना होता है। निरीक्षण करके ये रिपोर्टिंग भी करते हैं। प्रमोशन की बात करें तो अच्छे खासे स्कोप है प्रमोशन के, ये एसएसपी तक जा सकते हैं। डीएसपी के बाद इनको एएसपी बनाया जाता है, असिस्टेंट एसपी जिसको हम लोग कहते हैं। उसके बाद एसपी का पद इनको दिया जाता है। उसके बाद SSP senior superintendent of police के रूप में इनकी नियुक्ति होती है। तो इस प्रकार से प्रमोशन के भी अच्छे खासे स्कोप्स है। तो ये टॉप फाइव, ये टॉप फाइव जो है वो एडमिनिस्ट्रेटिव पद है जिसको सब डिवीजन लेवल पे या bpsc के द्वारा इन पर बहाली की जाती है। तो दोस्तों हमें पूरी उम्मीद है कि ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, ठीक है, और दोस्तों के साथ भी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इन सभी जॉब के प्रोफाइल के बारे में पता चल सके। साथ साथ अगर अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। समय समय पर आपको नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं तो बेल आइकन को भी दबा दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही।